कुछ हम advance question करने जा रहे हैं सर किसका advance question करने जा रहे है advance वाले का जो कि over subscribe का सर over subscribe के कुछ advance question advance क्या है बस concept मुझे clear करते जाना है एक बार concept clear हो गया chapter खतम हो जाएगा तीन से चार दिन में यह चलिए सर मैंने issued किये 10,000 और here application receive है मैं AR लिख रहा हूँ ठीक है application receive वो है 15,000 और जो paywall है 10 रुपे उस 10 रुपे पेवल को क्या करना है और कैसे करना है मैं simply एक रुपे दो रुपे और सात रुपे करना चाहरा हूँ एक रुपे दो रुपे और सात रुपे चलिए पहली entry या फिर मैं दो कीस बनाऊंगा इसमें भी मैं कर देता हूँ तीन रुपे एक रुपे ठीक है और इसको कर देते हैं हम छे रुपे पहली entry क्या होगा bank account debit to share application चलिए सर बताइए bank account to share application कितने रुपे हैंगे application receive से that is आपका 15K multiply by 3 कितने आगे 45 सवाल में एक line मैंने लिख दिया advance amount या excess application adjust towards on allotment ये line लिखा adjust towards on allotment ये लिखा मैंने अगली entry क्या करेंगे हम share share application to equity share capital और 2 चलिए सर share application कितने हैंगे 45 equity share capital कितने हैंगे हम कितने ही से कर सकते हैं इसको 10,000 into में 3 that is 30,000 ठीक है मैंने आगे करा क्यूंकि पैसे adjust करने कहां पे allotment पे अब एक question मैं आप से पूसता हूँ आप मुझे बताईएगा allotment पे मैं total कितना amount मांग सकता हूँ 10,000 गुणा में यानि 10,000 पहले ये बात समझ में आया कि allotment पे मैं कितने रुपे मांग सकता हूँ क्योंकि allotment कितने रुपे का है एक रुपे का number of share कितने हैं 10 मैं बोलूँगा भईया 10,000 के इसाब से 1 लेकिन यहाँ advance देखा जाए तो sir advance तो अगर मैं लिखूं यहाँ पे advance on allotment अगर मैं यहाँ पे लिखूं 15,000 तो sir ये गलत है क्यों गलत है क्योंकि sir allotment पे तो 10 से ज़्यादा मांगी नहीं सकते और आपके advance कितने आ रहे हैं very very simple यानि जो यह हमारा है allotment पे advance सारा नहीं जाएगा अब यहाँ पे दो situation बनते हैं number one situation ये बनता है कि हम बाकी के पैसे उसके refund कर दे जितने extra बन रहे हैं allotment के बाद या दूसरा उसको हम further कहां ले जाए आगे call के उपर तो मैं यहाँ पे note देके call पे ले जाऊँगा और यहाँ पे question में मैं लिख भी देता हूँ and balance on call ये लिख दिया मैंने वाडिक अब देखिए पता ही क्या होगा आप calculation ये calculation कैसे समझ में आएगा आपको मैं trick भी बताऊँगा और सोचने का तरीका भी मैं बताऊँगा तो advance allotment advance allotment sir advance allotment कितना होगा sir हम एक रुपे से ज़्यादा ले ही नहीं सकते that is ten thousand जबकि हमें तीन रुपे मिला हुआ है sorry मैंने यहादा लिख दिया यहाँ लिखेंगे हम advance allotment सिर्फ लिखेंगे 10,000 into नहीं करना हमें सिर्फ 10,000 और two calls in advance calls in advance calls in advance क्या होगा हमारा sir बाकी जो बच गया यानि तब जाके आप देखो debit credit क्या हो पाएगा tally हो पाएगा ध्यान रखना कुछ बच्चे कहते हैं कि sir यह क्यों नहीं आप calls in advance सीधा 15,000 रुपे लिखके खतम करें कर सकते हो दिक्कत नहीं है क्योंकि वो call पे भी चला जाएगा और allotment पे भी चला जाएगा लेकिन वो calculation हमारा आगे थोड़ा सा बिगड़ जाता इसलिए मैं अलग अलग करूँँगा सर आपको कैसे पता चला कि यह situation होने वाला है देखो application का amount तीन उसका अगला amount और difference इसके बीच का भी जादा है apply और allotted का बीच का difference भी क्या है तो जब कभी भी apply और apply allotted मैंने गलत शब्दी जूश कर लिया बाद में बताएंगे जब application receive और offer public दोनों के बीच का difference जो है वो जादा होगा सर कितना जादा एप्राक्स 50% और application का amount huge है और उससे आगे वाले का amount कम है तो ऐसे situation में क्या होगा ये पैसा जो है वो allotment तक ना रुक के उससे आगे भी advance चला जाएगा इसका मतलब सर प्रूफ कर सकते हो क्या बिल्कुल प्रूफ कर सकते हैं मान लो 10 रुपे में मैं यहाँ पे रखता हूँ कितना एक रुपे और यहाँ पे रखता हूँ में 6 रुपे और यहाँ पे रखता हूँ में कितने 3 रुपे अब इसकी पहली entry तो यही रहने वाली है सर second entry पे आ जाए हम second entry क्या होगा हमारा share application to equity share capital और अगली बात करें तो two advance on allotment एक बर मन में सोचो मैं advance कितना ले सकता हूँ इस case के हिसाब से तो मन में सोचोगे तो sir हमारे share है 10,000 और total पैसा कितना आएगा 6 के हिसाब से यानि sir 60,000 आ सकते हैं लेकिन इसका advance बन कितना रहा है sir कि allotment का पैसा कितना लेना चाहिए मुझे 60,000 और उसके advance कितने बन रहे हैं 5,000 तो क्या ये advance allotment पे जाएगा 5,000 और बाकी यहाँ पे कितना जाएगा sir मैंने पहला example ले लिया यहाँ पे कितने जाएगे आपके 15,000 और यहाँ पे कितने जाएगे आपके 10,000 क्या allotment के बाद भी इसका allotment क्या पूरा दे पाएगा या इस पैसे से नहीं दे पाएगा इसको और भी बाद में देने पड़ेंगे sir ऐसा यहाँ पे क्यों नहीं हुआ यहाँ क्यों हुआ यहाँ पे देखो advance के बीच का gap जो है जादा है और plus यहाँ पे पहला छोटा amount है और अगला बड़ा amount है यानि sir अगर पहला बड़ा amount हो और अगला छोटा amount हो और application के बीच का difference हो तब यह situation हमारे पास आ जाता है कि advance पैसा allotment को भी क्या कर जाता है cross कर जाता है यह पता लगाने का एक तरीका है simple सा नहीं तो आपको पूरा calculation करके एक बार देखना होगा बात बाकी आप अगर इसमें क्या करते हो यहाँ पे आपने सीधा call advance में सारा पैसा डाल दिया और उस case आगे कर दिया general entry आपकी पूरी match रहेगे लेकिन examiner marks काट लेगा वहाँ पे क्यूंकि आप सब पैसे कहा एरजिस्ट कर दो के जाके allotment पे और allotment पे एक बड़ी दिक्कत भी आजाएगी आपका negative में आजाएगा allotment सोचो मैं यहाँ पूरा allotment कितना डाल दू 15 का डाल दू सोचो एक बार को और अगली entry करूँगा मैं क्या share allotment इस वाले case के इसाफ से to equity share capital कितना करूँगा 10 और अगली entry करूँगा bank में तो कुछ पैसा ही नहीं है बलकि किस में चला जाएगा यह minus में चला जाएगा समझ रहे हो आप calculation mind में करते जाओ तो इसलिए मैं कहा रहा हूँ कि यह थोड़ा समय इसलिए लेके चलना किसी को doubt है तो बताईए यहां तक फिर हम आगे चलें इसको किसी को doubt है क्या यहां तक clear है यहां तक clear है न मैं क्या समझाने की कुछिस कर रहा हूँ यानि सर advance का मतलब सरिफ allotment तक advance नहीं जाता उससे कहीं आगे भी जा सकता है अगर मैं इसमें एक line add कर दूं कि balance amount should be refunded तो यहां पे जहां पे calls in advance 5000 लिखा है वहां पे हम क्या लिखेंगे bank कर देंगे refund सर अगली entry कर देता हूँ इसका तो यह part भी हमारा हो जाएगा खतम अगली entry सर next entry क्या होगा हमारा share allotment to equity share capital कितने होंगे सर that is 10,000 है ना क्योंकि रुपिया और number of share 10 अब application receive से कुछ भी नहीं होगा तो यह आगे हमारा 10,000 और फिर क्या bank में कितने पैसे आएंगे बताओ bank to share कुछ भी नहीं आएगा यह तो सारा यह advance है है ना तो यहाँ पर अब मैं जो entry करने वाला हूँ देखिए ध्यान से although आप कोई entry नहीं करो तब भी चलेगा bank कितने पैसे चाहिए थे 10 advance कितने आगे 10 तो bank में कितने आगे 0 अब advance allotment आ जाएगा advance allotment कितने आगे 10 और 2 share allotment पूरे अब जो बच्चा है सर डारेक कर दो ना क्यों ऐसे दिमाग इसमें लगा रहे हो तो उस case में हमारा allotment पूरा का पूरा credit यहाँ पे debit यहाँ पे pending रह जाता जो cut ने पाता हमारा अगली entry किसकी करेंगे सर share final call account debit to equity share capital कितने रुपे सर बताओ सर 10,000 into में 6 that is 60,000 इसके बाद अगली entry हम क्या करने वाले हैं bank में पैसा जब हम bank में पैसा लेने जाएंगे तो bank में पूरे पैसे थोड़ी ना आएंगे 60,000 और जो advance है वो minus हो जाएगा तो advance कितना है यहाँ पे 5000 मैं इसलिए इसको separate कर रहा हूँ ताके मुझे calculation करने में न easy रहे यह वाला allotment पे चला जाएगा और यह कहाँ चला जाएगा हमारा अगले पे चला जाएगा तो यह आजाएगा 5000 minus करते ही आपका 55,000 रुपे और calls in advance कितने 5000 और two share final call और एक बात का आप ध्यान रखिएगा बहुत important point बता रहा हूँ ध्यान रखिएगा अगर आपने यहाँ advance on allotment लिखा है तो यहाँ पे भी आपको लिखना होगा advance on allotment अगर यहाँ पे आपने लिखा है allotment advance जो भी यहाँ शब्द लिखोगे वही वहाँ लिखना होगा आपको तभी cancel out होता है technically बाकी paper के purpose से examiner जाने दे सकता है गए चलो ठीक है कोई दिकत ने मालो मैंने यहाँ लिखा क्या advance on allotment यहाँ पे लिख दिया allotment on advance तो दोनों account अलग अलग है यहाँ पे आप अगर trial balance बनाया होगा तो राम का अलग account बनता है और रामा का अलग account बनता है दोनों अलग अलग चीज़े हैं तो अगर मैं call allotment advance कर दूँ advance allotment दोनों शब्द अलग हो जाएगा और दोनों का laser अलग हो जाएग और last में match नहीं होगा वहाँ पे तो इसलिए इसका ध्यान रखे technically कि आप ऐसे बाकिया आप exam में कर भी देते ना advance या advance allotment तो examiner ignore कर देता है चलता है तो यहाँ तक बताईए इसमें कोई doubt है तो बताईए बताईए कोई doubt clear है यहाँ तक